यह question में बोला है 2x by x to the power 4 plus x square plus 1 is equal to यह 4 option दिये हुए हम notice करें तो यहाँ पे denominator अलग-अलग है तो हमने देखा कि इसको factorize किया जा रहा है तो यह तो standard है अगर इसका factorization आपको पता है तो देखिए x to the power 4 plus x square plus 1 अब यहाँ notice करेंगे तो यह x का square यह x square एक term है plus 1 तो a माल लेते हैं यह a का square plus यह वाला है b का square और यह 2ab होना चाहिए था यहाँ two times तो है नहीं है तो हम यहाँ पे plus x square extra दे रहें और minus x square अब यह पूरा मिलके हो जाएगा x square का square plus 2x square plus 1 square and minus x square तो यह आएगा x square plus 1 का whole square minus x square तो क्या-क्या factors आएगे x plus में एक आएगा और एक बार minus में आएगा इसको थोड़ा arrangement करके लिखें decreasing order में तो यह दोनों आएगे अगर अब हम लोग इसको लिखते हैं 2x by x square plus x plus 1 and x square minus x plus 1 और क्योंकि नीचे में linear है तो उपर में हम लोग नीचे में quadratic है तो उपर में हम लोग linear मानेंगे तो a1x plus b1 by यह quadratic plus a2x plus b2 by quadratic अब इसको cross multiply किया गया x square plus x plus 1 and a1x plus b1 into x square minus x plus 1 and a2x plus b2 into x square plus x plus 1 is equal to 2x by यह दोनों सेम चीज अगर हम देखेंगे तो इसको हमनों cut कर सकते हैं तो क्या आएगा निकलके 2x is equal to और हम लोग multiply भी साथ में करते चलते हैं तो x cube आएगा यहां से x cube के साथ क्या क्या आएगा एक a1 आएगा और इधर से भी एक x cube आएगा तो a2 आएगा फिर आएगा x square का term x square का यह दोनों देगा minus a1 यह इसके साथ तो plus b1 यह वाला इसके साथ तो plus a2 और इस वाले को इसके साथ तो b2 plus x का term आएगा x में this into this तो a1 this into this तो minus b1 this into this तो a2 b2 को x के साथ तो b2 और constant term के आएगा b1 और b2 b1 प्लस b2 अगर हम लोग compare करेंगे तो इधर x cube का तो term नहीं यानि के इसका coefficient होना चाहिए a1 प्लस a2 मिलके होना चाहिए 0 x cube के coefficient को compare किया क्योंकि इधर x cube नहीं है तो उसका coefficient होगा 0 और इधर है a1 प्लस a2 फिर x square का compare करेंगे तो minus a1 प्लस b1 प्लस a2 प्लस b2 इस इक्वल टो वह भी 0 रहेगा फिर x का compare करेंगे a1 माइनस b1 प्लस a2 प्लस b2 जब x का compare करेंगे तो इधर x का है 2 तो इसको 2 मानेंगे और फिर last one b1 प्लस b2 भी क्या आएगा 0 आएगा क्योंकि constant term कोई भी नहीं है तो इससे solve होके आ रहा है a2 जो है वो है minus a1 इससे solve होके आ रहा है b2 जो है वो है minus b1 अगर ये दोनों values हम लोग ये third वाले में put करें मतलब second वाले में तो minus a1 तो यहाँ पर रहे गई इसको मैं नीचे solve करता हूँ minus a1 b1 की value b1 ही रहने दिया जाए a2 की value minus a1 पर टो रही है और b2 की value minus b1 तो ये तो कड़ जाएगा तो a1 minus 2 a1 is equal to 0 तो a1 की value आगई 0 अगर a1 0 आगया तो a2 भी 0 हो जाएगा वो उसका minus times था एक 0 है तो दूसरा भी 0 हो जाएगा तो ये दोनों तो हो गए 0 अब b1 b2 क्यों solve करना हमें एक b1 b2 में यहाँ पर relationship यहाँ से मिला हमें और a1 a2 दोनों ही 0 है तो इससे क्या आ रहा है निकलके minus b1 plus b2 is equal to 2 अब b2 की value minus b1 यहाँ पर put किया तो minus b1 minus b1 equal to 2 तो b1 की value आ रही है minus 1 अगर b1 minus 1 है तो b2 कितना आएगा निकलके यहाँ minus 1 put कर दिया तो 1 आ जाएगा यानि हमारा a1 0 है a2 0 है b1 यहाँ पर है minus 1 और यहाँ पर है plus 1 तो ऐसा कौन सा option है जिसमें x के terms नहीं है खाली एक option है d तो यह वाला हो जाएगा answer क्योंकि a1 a2 जो है x के साथ multiply हो रहा है और a1 a2 दोनों की value है 0 हमने अभी solve करके दिखाया क्योंकि a1 a2 दोनों ही 0 है तो x के साथ वाले 0 हो जाएगे और आप देखेंगे चारो option में x लिखा हुआ है और एक में बस x नहीं लिखा हुआ है तो यानि यह वाला हो जाएगा answer b1